नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel RS education centre पर। साथियों, वीडियो में हम बात करने वाले हैं कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती के संबंध में कि कुल कितने फॉर्म अभी तक इस भर्ती के लिए अप्लाई किए गए हैं। साथ ही हम बात करेंगे कि आवेदन की अंतिम तिथि क्या है और साथ ही हम बात करेंगे कि एग्जाम डेट है वो इस भर्ती की क्या हो सकती है। इन सभी पॉइंट्स के बारे में डिटेल से इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि कंपटीशन एग्जाम से संबंधित हर छोटी से छोटी अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो सबसे पहले बात करेंगे कि कुल कितने फॉर्म अभी तक इस भर्ती के लिए अप्लाई किए गए हैं। तो आप सभी को पता है कि राजस्थान में कंप्यूटर अनुदेशक की ये अपने आप में पहली भर्ती है, जिसमें से कुल मिलाकर इस भर्ती के लिए अभी तक एक पॉइंट अड़सठ लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, जिसमें से एक पॉइंट जो अड़तालीस लाख स्टूडेंट है इन्होंने बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक के लिए तथा साथ ही बीस हजार स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने वरिष्ठ कंप्यूटर अनुदेशक के लिए फॉर्म अप्लाई किया है। कुल मिलाकर ये भर्ती दस हजार एक सौ सत्तावन पदों पर आयोजित की जाएगी कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा। अब बात करें कि आवेदन की अंतिम तिथि क्या रहने वाली है, तो आज ही यानी 9 मार्च को ही आज ही इस भर्ती के लिए आप अंतिम बार आवेदन कर सकते हैं। यानी इस आवेदन की जो अंतिम तिथि है वो आज ही है, 9 मार्च। तो अगर आपने अभी तक इस भर्ती के लिए आवेदन नहीं किया है तो आज, आज में आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही बात करें एग्जाम डेट के संबंध में, तो जो टेंटेटिव एग्जाम डेट कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा दी गई थी वो थी आपकी मई माह में, कि मई माह में आपकी कंप्यूटर अनुदेशक की एग्जाम आयोजित की जाएगी। अभी तक फिक्स डेट के बारे में बोर्ड के द्वारा कोई नोटिफिकेशन नहीं डाला गया है। जैसे ही इसके संबंध में बोर्ड के द्वारा कोई सूचना उपलब्ध करवाई जाएगी तो वीडियो बनाकर इसकी सूचना सबसे पहले आपको हमारे चैनल पर उपलब्ध करवा दी जाएगी। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कंपटीशन एग्जाम से संबंधित हर छोटी से छोटी अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।